Hey guys, welcome to physics in playground. अब भी हम लोग AIIMS का कट ऑफ देखेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये neet 2020 का और neet 2021 का बताऊंगा क्या होगा, कैसा होगा, कैसा कट ऑफ जाएगा, ये सारा कुछ देखेंगे। AIIMS है तो सबसे पहले एक स्टोरी सुनाता हूँ। एक लड़की होती है जो कि बिहार से होती है और वो एग्ज़ाम देती है नीट, नीट क्लियर हो जाता है और उसे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलता है Bhagalpur. I am not sure, it may be Darbhanga और भागलपुर। एमबीबीएस मिल जाता है गवर्नमेंट कॉलेज में, सीधी सी बात है। तो बट एक होता है ना, एक AIIMS का कीड़ा होता है हमारे जो सोसाइटी में है, एक AIIMS डी का अलग ही बना हुआ है, समझे। तो वो था कि मन नहीं भरा, अभी AIIMS चाहिए, AIIMS delhi चाहिए। वो खुद एक यूट्यूबर है और मैक्सिमम स्टूडेंट I think जानते भी होंगे ये स्टोरी और सुने भी होंगे, और मैं भी सुना तभी आपको बता रहा हूँ। तो होता क्या है कि वो मेडिकल कॉलेज में ऑफ कोर्स किसी को भी अगर एमबीबीएस मिलता है गवर्नमेंट में तो वो कोई छोड़ेगा नहीं, तो वो एडमिशन ले लेती है। एडमिशन लेने के बाद वो प्रिपेयर करती है AIIMS के लिए। कॉलेज साथ में चलता है, कॉलेज के सेमेस्टर भी चलते हैं और AIIMS के लिए प्रिपरेशन भी चलता है, समझे। और किसी को मालूम नहीं होता, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है ना यहाँ पे किसी को मालूम नहीं होता। और हमेशा बोलता हूँ वर्क हार्ड इन साइलेंस, ये जो पॉइंट है ना इसका एक मतलब होता है, समझे, मीनिंगफुल लाइन है, ऐसा कुछ नहीं कि कुछ भी है ये। तो पूरे उसके रूममेट को भी I think नहीं मालूम होता है कि वो प्रिपेयर कर रही है दोबारा नीट देगी, नीट नहीं AIIMS का एग्ज़ाम होता था, AIIMS देगी वो, समझे। तो एग्ज़ाम देती है और AIIMS हो जाता है और AIIMS मिल जाता है। अभी वो AIIMS डी में है, AIIMS डी में करेंटली पढ़ रही है वो, मे बी थर्ड या सेकेंड ईयर में होगी। तो देखना वो यूट्यूब पे भी है, आप लोग सुने भी होंगे। तो ऐसे ऐसे तो बोलते हैं ना, करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न चाहिए होता है, कुछ भी कर सकते हो आप अगर आपके पास एक सही रीज़न है तो। और कुछ ना करने के लिए आपके पास लाख बहाने होते हैं। उसके पास जैसे बहाने क्या, उसके पास तो एमबीबीएस मिला हुआ था, तो चाहती तो वो आगे बढ़ सकती थी उसके साथ, बट एक अपना जो ड्रीम होता है कि मुझे ये करना, खास करके अभी तो ये कुछ नहीं है, अभी ये कुछ भी नहीं है, नीट अभी कुछ भी नहीं है। मेन उसके बाद आएगा कि आप अपनी कितने सुनते हो और सोसाइटी और आस पड़ोस के कितने सुनते हो, समझे। तो नीट ये कब आएगा, जब नीट पीजी दोगे और बहुत सारे एग्ज़ाम दोगे, खास करके यूएसएमएलई, प्लैब वगैरह वगैरह एग्ज़ाम दोगे, तब जा कर के सारा कुछ आप पे डिपेंड करेगा, क्योंकि आपको, आपको जो चाहिए ना वो नहीं मिलता।
एक बात याद रखना, आपके मार्क्स और आपके इंटरव्यू पे सारा कुछ डिपेंड करता है कि आप किसके काबिल हो। जो चाहिए होता वो कभी नहीं मिलता, आप क्या डिज़र्व करते हो हमेशा वही आपको मिलता है, समझे। तो जो आपको चाहिए होगा ना उसी के लिए प्रिपेयर करना। तो ये सारा कुछ इसलिए बताया क्योंकि आप इतना समझ लो कि एनीथिंग इज़ पॉसिबल, समझे, कुछ भी कर सकते हो और कुछ भी हो सकता है। तो अपने आप पे भरोसा रखना क्योंकि दुनिया आप पे भरोसा नहीं रखेगी। अब बात है यहाँ पे कट ऑफ पे, तो कट ऑफ याद रखना 10 से 15 मार्क्स ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, 10 टू 15 मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं या डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ये सारा मैं नहीं पढ़ूंगा, ये सारा बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा क्योंकि ये फर्स्ट राउंड है, फिर आपका सेकेंड राउंड आएगा। तो ये कुछ कुछ आपको बता देता हूँ, उस हिसाब से आप लोग अपना देख लेना। पीडीएफ फॉर्म में भी ये दे दूंगा मैं, टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगा। तो न्यू दिल्ली के लिए आपका है AIIMS डी का रैंक 51 चाहिए, तो रैंक इंपॉर्टेंट है, रैंक पे ज़्यादा फोकस करना। मार्क्स फ्लक्चुएट होगा ही होगा, ऊपर नीचे मार्क्स होते रहता, 10-15 मार्क्स ऊपर होगा, बट रैंक फ्लक्चुएट तभी होगा जब AIIMS इंक्लूड होंगे। 3 AIIMS अभी और बन रहे हैं, अगर वो इंक्लूड होता है तो रैंक भी थोड़ा ऊपर नीचे फ्लक्चुएट हो सकता है, अदरवाइज बहुत कम चांसेस है, ठीक है। तो न्यू डी के लिए रैंक चाहिए 51, भुवनेश्वर के लिए 569, AIIMS भोपाल के लिए 591, जोधपुर 786, ऋषिकेश 1300, रायपुर 1593, पटना के लिए 1850, नागपुर 2537, राजकोट के लिए 3085, तेलंगाना 3086, मानगलगिरी 3127, रायबरेली 3882, गोरखपुर 4090, कल्याणी 4411, बिलासपुर 4980, देवघर 5150, गुवाहाटी 56 366 एंड जम्मू के लिए 6078। तो एक बात याद रखना, मार्क्स मैंने कुछ भी नहीं बताया जनरल कैटेगरी का, सिर्फ और सिर्फ रैंक बताया, क्योंकि मार्क्स आप लोग देख लेना। कोशिश करना कि इतना एक्यूरेट करना है हमें, 10-15 मार्क्स बढ़ा करके ही चलना कि 655, 670, 680 मार्क्स अगर लाते हैं, 680 is safest, safest marks for AIIMS। अब ज़रूरी नहीं है कि AIIMS डी मिलेगा, AIIMS डी के लिए आपको 700 में भी 700 प्लस जाना होगा तब भी AIIMS डी मिलेगा, समझे। तो 680 कोई भी AIIMS चाहिए 680 लेकर के चलना, और AIIMS डी चाहिए उसके लिए 700। अगर मान लो AIIMS डी नहीं मिलता है तो AIIMS भोपाल और भुवनेश्वर अगर मिल जाता तो लेना, अदरवाइज़ मुझसे पूछोगे तो मैं पर्सनली आपको M A M C prefer करूँगा, मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज, क्योंकि वहाँ पे जो कार्डियो सर्जन है वो बहुत ही अच्छे हैं। अगर उनके साथ आप काम करते हो, सबका मेरा भी है कि काम करना बहुतों का होता है। मोर देन 5000 पेशेंट पे उन्होंने काम कर रखा है और बहुत सारे पेपर पब्लिश भी कर रखे हैं और बहुत सारे करंट में भी चल रहा है अभी बहुत कुछ, और फ्यूचर में भी बहुत सारे पेपर पब्लिश होगा। तो एक रिसर्च के बेसिस पे बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा अगर वहाँ जाते हो तो, समझे। एम ए एम सी में कार्डियोलॉजिस्ट अगर सर्जन बनना है तो, बाकी अगर कोई ब्रांच में जाना है तो आप दूसरा भी कुछ सोच सकते हो, वो आपको बेनिफिट होगा लाइफ में, बहुत अच्छा खासा आपको समझ में आएगा, फ्यूचर में समझ में आएगा। अगर मिलता है तो ज़रूर लेना। AIIMS सोसाइटी के चक्कर में ना फंसना, अपना सुनना, जो अच्छा लगे वो करना। अब आते हैं round 2 पे। round 2 में आपको सेम ही है, कुछ कुछ कॉलेज का सेम है, कुछ कुछ कॉलेज का 10-15 रैंक ऊपर नीचे हुआ है, क्योंकि ज़्यादा होगा नहीं। AIIMS delhi का कभी चेंज होगा नहीं, क्योंकि AIIMS डी में जो 51 है वो 51 ही रहेगा, क्योंकि जो ऊपर के टॉप रहते हैं वो सारे ले लेते हैं और पूरा सीट फुल हो जाता है, कोई भी AIIMS डी छोड़ के नहीं जाएगा, समझे। तो AIIMS डी में 51, भुवनेश्वर में 586 और जोधपुर में 790, ऋषिकेश में 1366, रायपुर में 1593, पटना में 1984, नागपुर में 2627, भटिंडा 3424, मांगलागिरी 3769, तेलंगाना 3895, राजकोट 5006, गोरखपुर 5031, रायबरेली 5220, कल्याणी का कट ऑफ था 5902, बिलासपुर का कट ऑफ है 5949, देवघर 6783, गुवाहाटी 6894, जम्मू 7575। एक इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोग 7000 लेकर के मत चलना कि 7000 अगर रैंक आ जाए, मतलब 633 अगर 20 मार्क्स बढ़ा देते हैं तो 653, 653 मार्क्स लेकर के मत चलना कि इतना आ गया तब तो AIIMS मिल ही जाएगा, नहीं, 653 लेकर के कभी मत चलना, चलना हमेशा थोड़ा ज़्यादा, 680 हमेशा एज्यूम करना कि 680 ही कट ऑफ है, समझे। क्योंकि जम्मू में बहुत स्टूडेंट जाते नहीं है, बहुत गुवाहाटी प्रीफर करेंगे नहीं, इससे मे बी बी एच यू चले जाएंगे, मे बी किंग जॉर्ज चले जाएंगे, अलग अलग कॉलेजेस ले लेते हैं या अपने स्टेट में नंबर 1 कॉलेज जो होता है वो प्रीफर करते हैं, बट AIIMS छोड़ देते। तो अगर सही AIIMS चाहिए इन सब में से ऊपर वाले जो चाहिए, AIIMS डी, बी, भोपाल और Jodhpur, Rishikesh, Patna, Patna is also best. अगर ये चाहिए आपको तो आप लोग थोड़ा अच्छे से करना कि 680 के करीब मार्क्स रहेगा तो मिलेगा। अब 680 कैसे करना है, बायो में 360 आउट ऑफ 360, कैम आपको अच्छा करना होगा और कैम बहुत ईजी है।
मैं जब पढ़ता था तो इंजीनियरिंग का बस मज़े मज़े में दे दिया था जेई मेंस का एग्ज़ाम। अभी का पैटर्न और उस टाइम का पैटर्न टोटली अलग। उस टाइम 360 का होता था, अभी 270 का होता है। तो फिजिक्स और कैम सॉल्व करना था, मैथ सॉल्व करना नहीं था मुझे, हमेशा मैथ में जीरो आया है। तो कैम हम लोगों का सबसे सेफेस्ट था और स्कोर करना बहुत आसान था, बहुत ज़्यादा आसान था और हम लोगों ने किया भी। कैम और फिजिक्स के बदौलत जेई मेंस का कट ऑफ 115 मार्क्स हुआ करता था और 115 क्रॉस हो गया था, सिर्फ और सिर्फ दो सब्जेक्ट, क्योंकि कैम इतना लड्डू सब्जेक्ट लगता था। केमिकल बॉन्डिंग का तीन से चार क्वेश्चन आता था, चार क्वेश्चन निकाल लेते थे। कोऑर्डिनेशन से दो आता था, वो निकल जाता था। ऑर्गेनिक का पाँच क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाता था, समझे। तो वहाँ पे आप जितना स्कोर कर लो उतना सही है। ऐसा जेई मेंस का था। कैम सबसे आसान है, जितना स्कोर कर सकते हो कर लो। और पहला अटेम्प्ट जो होता है ना पीसीएम में, वो कैम ही होता है, हमेशा कैम। आज भी बच्चे अगर देते हैं एग्ज़ाम तो वो कैम करते हैं। तो कैम बहुत आसान है। कैम उसके बाद कैम में कोशिश करना कि 160 हो स्कोर। फिर Physics आता है, Physics में कॉन्सेप्ट बिल्डअप करो, जितने कॉन्सेप्ट अगर आपको आएंगे उतने ईजिली जा कर के वहाँ क्वेश्चन सॉल्व करके आओगे। तो Physics में भी 150 के अप्रॉक्स स्कोर करना ही होगा। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो क्या है कि इसमें मैंने सब कुछ नहीं बताया, इसमें मतलब सारे कैटेगरीज का नहीं बताया और बहुत इसमें तो है भी नहीं, यहाँ पे सिर्फ तीन ही दिख रहा होगा आप लोगों को। तो बस थोड़ा सा कर लेना मैनेज, अगर कुछ कंफ्यूजन होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हो। बाकी यहाँ पे जो जितना है उतना से थोड़ा अप एंड डाउन करके समझ लेना कि हाँ ऑन एंड अप्रॉक्स इतना हो सकता है, समझे। बस इतना ही था। So thanks and best of luck for your exam and I hope कि आपको चीज़ें समझ में आई होगी। और थोड़ा स्टोरी भी सुना दिया स्टार्टिंग में, जो कि फोर मिनट तक चला गया, बट वो इम्पोर्टेंट था तभी बताया, नहीं तो नहीं बताता मैं। बस इतना याद रखना कि आप कर सकते हो और कुछ भी पॉसिबल है, बस वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको करना है या नहीं। अगर आपको करना है, अगर आप चाहते हो करना, तो कोई नहीं रोक सकता आपको, समझे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।